नमस्कार किसान भाइयों देख सकते हैं आप इसमें बूंड इतना साइज इस्तिति साया गुआ है अब देख सकते हैं इसमें इसमें यह राशी 669 का है बीज सीटकॉन और इसमें जिसे पता है इदा देख सकते हैं आप कितना चेसे मतलब अब फल पकड़ रहा है यह पौधा और किसान भाई इसमें देख सकते हैं कुछ माहू अगर तेलाव अगर आशुका कर देखिए यह माहू अगर है 150-3 किसंट पर Hey मोनिं दो 3 4 5 6 7 8 9 10 सीधे में तू हैं कि कि नो इधर यह संब है 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 9 हो साखा में इस और देख सकते हो इसमें भी यह अपना कपाश का खेत है किसान भाईयो इतना अच्छा है हमारे च्छेत रभ भी चत्तिस गड़े बरसात अभी खतम हो चुका है और खेत अभी पाइप से पलाया जा रहा है खेत में और यह मांदय पर लगा हुआ खिसान भाईयो यह कपाश ज हमाहुव अगर हो गया इसमें पर इचीतने वाले हैं तो इसमें यह देख सकती ऐसे मंदत प्लूमांदा पांच फुट की दूरी पर लगा हुआ है इसमें आपको अंदर में जाके दिखाए हम लोग को इसमें देखाएंगा आपको किसान भाई वी देखिए साखाओं में जो इसकी साखा निकली हो यहां से तने से इसमें कोई कमी नहीं है कहीं भी आपको अंदर भी यह मतलब 20-20-30 इंड लगने चाले हो गए है यह देख सकते हैं कि यह आप इस प्रेटों हमें विश्चितकाव करने वाले इसमें महुवगर रखा तेला चुसक जो इसको बोलते हैं अपने देख सकते किसन भायू तो फल में कोई कमी नहीं है मेरे इसाब से तो बाकि आप कमे लग बग चार फीट-पांस फीट के हाई टोस के कम से कम लग बढ़ लग देखिया आप है कि देख सकते किसान भाई हो काफी बहतर पौधा है और वह एक तो आता है राउंड अप फिर ही आजकल ब्लैक में चलता है वह नहीं है और उसमें अभी भरसरकर ने बैन लगा रख यह पौधा रासी का है है और इसमें यह सबसे बहतर और सबसे अधिक जिसमें बॉंड में इसमें 6 गराम का लग बलग एक टिंडे का वज़न आता है इसमें 6 गराम का लग बलग अनुमान का और अभी जब यह निकलेगी किसान भाईये तो आपको दिखाएंगे जैसे यह इसमें 6 किलो का आता है लग बलग बलग इस सोरी 6 गराम का लग बलग इसमें आता है एक उसमें जैसे का पास निकलती है तो तो काफी अच्छी फुसर किसन भाईयो